नमस्कार विद्यार्थियों। विद्यार्थियों, आपने देखा भी होगा, समझा भी होगा, सुना भी होगा कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक चित एक पट। इसी तरह हर विषय व्यक्ति के वस्तु के दो पॉइंट्स होते हैं, एक होता है पॉजिटिव पॉइंट और एक होता है नेगेटिव पॉइंट। हम इस वीडियो में बात करेंगे प्रश्नावली विधि जो होती है, डेटा को इकट्ठा करने के लिए विधि कही जाती है इसे। तो जो डेटा इकट्ठा करने की प्रश्नावली विधि है उसकी क्या दोष और क्या सीमाएं हैं। किसी की नेगेटिव पॉइंट बताने से पहले हम उसका पॉजिटिव पॉइंट बता देते हैं कि जो प्रश्नावली विधि है यह इसका निर्माण बहुत आसान होता है, इसको लागू करना बहुत आसान होता है, इससे डेटा का जो कलेक्शन होता है वो बहुत आसानी से हो जाता है, डेटा का संकलन बहुत आसानी से हो जाता है, जो डेटा है उसको एनालिसिस जो होता है वह बहुत आसानी से हो जाता है। यानी जो प्रश्नावली विधि है वह सोशल स्टडीज में, सोशल साइंस जो सब्जेक्ट है इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है। ठीक है, अब हम देखते हैं इसकी क्या दोष और इसकी क्या सीमाएं होती है, क्योंकि लिमिटेशंस भी देखनी पड़ेगी हमें। सबसे पहली लिमिटेशन है कि यह अशिक्षित व्यक्तियों के लिए अनुपयुक्त होती है। अशिक्षित व्यक्ति जिसे कोई अक्षर ज्ञान नहीं होता उसके लिए काला अक्षर भैंस बराबर होती है। तो आप उसके सामने यदि प्रश्नावली रख दें कि आप हमें इन सबका उत्तर दीजिए तो वो दे ही नहीं सकता। तो किसके लिए लागू होती है? केवल और केवल शिक्षित व्यक्तियों के लिए। शिक्षित व्यक्तियों और अक्षर ज्ञान दोनों में अंतर होता है, है ना। अक्षर ज्ञान यानी उन व्यक्ति जिसको कि पता होता है ये अक्षर ऐसा होता है और इससे ये सेंटेंस बनता है, परंतु जो व्यक्ति शिक्षित होता है वो पढ़, उसको पढ़ने में बहुत आसानी होती है, है ना। तो जिन व्यक्ति, जो अशिक्षित व्यक्ति होते हैं उनको यदि प्रश्नावली, चाहे वो आप पिक्टोरियल प्रश्नावली दे, पिक्टोरियल प्रश्नावली का मतलब होता है जिसको आप चित्रों के द्वारा आप बताया जा सके, तो भी उनको समझने में दिक्कत आती, उनको परेशानी आती। यानी किसी भी तरह की जो प्रश्नावली विधि होती है वह विधि जो कि अनपढ़ होते हैं, जो किसी अशिक्षित होते हैं, उन व्यक्तियों के ऊपर लागू नहीं होती है। और हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो कि अशिक्षित हैं, यानी हम उनके ऊपर इस तरह से रिसर्च नहीं कर सकते जिसमें कि हम प्रश्नावली विधि का उपयोग कर सकें। नेक्स्ट है, अपूर्ण एवं गलत सूचना की संभावनाएं रहती है। बिल्कुल, आपने मुझे रिसर्च करना है, आपने मुझे क्या दिया, प्रश्नावली दी। मेरे पास चूंकि समय कम है, इच्छा शक्ति मेरी कम है, एज एन सैंपल है ना, एज एन सैंपल मेरे पास इच्छा शक्ति कम है, मेरे पास समय कम है, या मुझे कहीं जाना है, एक्स वाई जो भी जेड जो भी कारण है, मैंने देखा अच्छा ये क्वेश्चन ऐसा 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 टिक कर दिया, सही है या गलत है, मेरी मनोदशा किस हिसाब से है उस हिसाब से मैंने दिया। Being an sample, being a researcher मैंने क्या किया, मैंने सूचना ले ली, मुझे लगा सूचना सही है, परंतु उस समय उस समय उसकी सूचना जो उत्तरदाता है उसकी सूचना सही थी या नहीं, उसकी मनोवृत्ति कैसी थी, उसका मनोविज्ञान किस तरीके का था, ये हम नहीं कह सकते। इसका एग्जाम्पल हम इस तरह से लेते हैं। मेरी आज मेरे बॉस से लड़ाई हो गई, ठीक है, अब मेरा मूड बहुत खराब है, कोई रिसर्चर आया, रिसर्चर ने मुझसे जॉब सेटिस्फेक्शन पूछा, मैंने चूंकि मेरा मूड खराब था तो मैंने मेरे जॉब से मैं टोटल उस समय पर्टिकुलर टाइम पे पर्टिकुलर जगह पे उस समय मुझे फ्रस्ट्रेशन हो रहा था और फ्रस्ट्रेशन के कारण मैंने क्या किया, गलत सूचना दे दी, ठीक है। इसी तरीके से जो सूचनाएं आ जाती हैं वह सही है या गलत है, यह सूचना नहीं कह सकते। साथ में क्या होता है, कई बार रिसर्चर स्वयं गया, स्वयं जाके उसने प्रश्नावली दे दी, प्रश्नावली पेज के आगे भी है, पेज के पीछे भी है। मैंने क्या किया है, बीइंग ए सैंपल, हमने केवल आगे की सूचना देखी, पीछे की देखी नहीं, है ना, अपूर्ण सूचना मिली। मुझे 20 45 में से केवल 20 क्वेश्चन के जवाब मिले, जो फ्रंट पेज थे, बैक पेज पे जो क्वेश्चन थे वो मुझे मिले ही नहीं। यानी मेरे पास किस तरह की सूचना आई, अपूर्ण सूचना आई। और ये होता है, ये होता है, ये मानव स्वभाव है कि हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा, अनजाने में हो गया, बाय मिस्टेक हो गया, जानबूझ के हुआ, जो प्रश्न ले रहा है रिसर्चर है उसने देखा नहीं पीछे, कोई भी कारण हो सकता है उसके पीछे, परंतु जो सूचना आई है वो कैसे आई है, अपूर्ण सूचना आई है, सूचनाएं गलत भी आ गई है, है ना। नेक्स्ट है व्यक्तिगत संपर्क का अभाव। वन टू वन जो कन्वर्सेशन होता है रिसर्चर और सैंपल में, इसका अभाव हो जाता है। कैसे अभाव होता है? क्योंकि मुझे जो मेरे पास जो डेटा है मुझे हजार लोगों का लेना है, ठीक है। अब हजार व्यक्ति के पास तो मैं नहीं जा सकती बीइंग एन रिसर्चर। मैंने क्या किया, क्वेश्चनर बनाया, मैंने क्वेश्चनर बना के स्कूल्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। प्रिंसिपल के पास गई, प्रिंसिपल ने कहा आप क्लासेस में नहीं जा सकते, ठीक है मैं क्लास में नहीं जा सकती, आप टीचर को दे दीजिए। कॉन्टैक्ट बच्चे का और रिसर्चर का नहीं हुआ, यानी और उसको रिसर्चर को अपनी रिसर्च के बारे में जो अध्ययन वह कर रहा है उसके बारे में केवल और केवल जो रिसर्चर है, जो अध्ययन करता है, वही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करता है। नो डाउट जो स्कूल की टीचर है उसने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा, परंतु कहीं ना कहीं लेक्यूना ऑफ मैसेज हो गया, है ना। तो जो सूचना उसको जिस कैटेगरी से चाहिए थी, जिस माहौल में चाहिए थी, वह माहौल में सूचना नहीं मिल पाई। यानी व्यक्तिगत संपर्क रिसर्चर का और जो सैंपल है उसका नहीं हुआ, उस टीचर ने करा। या ये भी हो सकता है मुझे बहुत सारे सैंपल लेने हैं, मैं हर जगह नहीं जा सकती, तो मैंने क्या किया, मैंने जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, एक पास पड़ोस में किसी को दे दिया, आप सूचना भरवा लीजिए, ठीक है, अपने फ्रेंड्स ग्रुप में दे दिया, अपने कोलीग्स को दे दिया। तो मैंने इस तरीके से क्या होता किया, व्यक्तिगत संपर्क न करके उनको दे दिया और उन्होंने मेरी जगह से डेटा इकट्ठा कर लिया। यानी व्यक्तिगत संपर्क जो होता है उसका जो प्रश्नावली विधि होती है इसके अंदर पूर्णतः अभाव होता है। नेक्स्ट है अस्पष्ट लेख से उत्तर प्राप्त करने की संभावना। क्वेश्चन होता है ना, वो कई बार ऐसा होता है कि स्पष्ट नहीं हो पाते, हम कुछ कहना चाह रहे हैं, सामने वाला कुछ समझ, समझ में नहीं आ रहा उसको कि यह प्रश्न किस कारण से पूछा गया, ये प्रश्न किस तरीके से पूछा गया है, है ना। तो अस्पष्ट लेख होता है जब शब्दों का हेरफेर हो जाता है, तो शब्दों का हेरफेर के कारण से जो उत्तर होता है वो छूट जाता है कि मैं तो इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकता, मुझे समझ में नहीं आया क्वेश्चन। होता है ना, हम भी तो ये करते हैं कई बार एग्जाम से हमें क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो हम क्वेश्चन छोड़ देते हैं, एक नंबर का चले छोड़ दीजिए। सेम सेम केस होता है यहाँ पे कि क्वेश्चन ही जब समझ में नहीं आ रहा है तो जो उत्तरदाता है वो उत्तर किस तरीके से लिखेगा, उत्तरदाता उत्तर ही नहीं देगा। तो इससे क्या होता है, उत्तर प्राप्त करने की संभावना कम हो जाती है। सार्वभौमिक प्रश्नों का निर्माण असंभव, बिल्कुल हर एक ऐसा प्रश्न जो सभी व्यक्तियों के ऊपर लागू होता है, ऐसा कोई भी प्रश्न नहीं बन सकता है रिसर्च में, ठीक है। रिसर्च में ऐसा क्वेश्चन, क्वेश्चनियर, क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चनियर की बात करते हैं हम, ऐसा क्वेश्चनर या प्रश्नों की सूची तैयार नहीं हो सकती है जो कि सभी व्यक्तियों पे सभी एक ही समय पे लागू हो सकती है। अब मेरा विचार कुछ और है, दूसरे का विचार कुछ और है, तीसरे का विचार कुछ और है, चौथे का विचार कुछ, यानी अलग-अलग विचार हैं हमारे, है ना। हमारे विचार हम, हम जनरलाइज नहीं कर सकते। जनरलाइज करने के लिए क्या होता है, बहुत सारे सैंपल इकट्ठे करने पड़ते हैं और कोई भी प्रश्नावली ऐसी पूर्णतः नहीं है जो सभी सार्वभौमिक है, सभी व्यक्तियों पे एक साथ एक ही समय में लागू की जा सकती है। आ, इसकी दूसरी सीमा है, गहन अध्ययन के लिए अनुपयुक्त होती है। हम किसी क्षेत्र में देखना चाहते हैं कि उस क्षेत्र में कुपोषण कितना है, हम केवल ये दे सकते हैं, या हम ये देख सकते हैं ज्यादा से ज्यादा कि किस तरह का कुपोषण है, विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन डी टू है, विटामिन डी है, कैल्शियम है, फास्फोरस है, किस तरह का कुपोषण है, हम केवल वो देख सकते हैं। हम किस कारण से है ये देख सकते हैं, किस एज में है ये देख सकते हैं, किस लेवल तक का है हम नहीं देख सकते, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि आ, हम सुपरफिशियल जो स्टडी होती है, ऊपरी सतह पे जो स्टडी होती है, वही स्टडी हम किस में कर सकते हैं, प्रश्नावली विधि के द्वारा कर सकते हैं। किसी भी व्यक्ति विशेष की या किसी टॉपिक के ऊपर यदि गहन स्टडी करनी है तब यह जो प्रश्नावली विधि है यह टोटली अनुपयुक्त होती है। उत्तरदाता की भ्रांतियों से उत्तर देने में समस्या, सबसे बड़ी समस्या आती है। मैंने कुछ कहा, आपने कुछ समझा, ठीक है। अब कहने वाले और जो आ, सुनने वाला है वो आपस में साथ में है ही नहीं। यही तो हमने बोला भी आपको कि व्यक्तिगत संपर्क का अभाव रहता है। अब चूंकि व्यक्तिगत संपर्क का अभाव है, कहने वाला साम, को को कुछ पूछना है है ना? उसके मन में कुछ प्रश्न उठ रहा है कि क्या ये जो क्वेश्चन है, ये मैं जो समझ रहा हूँ वही है या इसमें कुछ और आप समझाना चाह रहे हैं? एक भ्रांति आ गई ना? क्या भ्रांति आई? जो मैं समझ रहा हूँ वही है या जो आप समझा रहे हैं वो कुछ चीज़ अलग है। अब इस भ्रांति को किस तरीके से दूर किया जाए? कोई उपाय नहीं है। कोई उपाय नहीं है तो यह उत्तरदाता के लिए बड़ी समस्या हो जाती है कि यह इस इस उत्तर को कैसे दे, इस प्रश्न को कैसे समझे, इस प्रश्न को कैसे समझ के किस तरीके से उत्तर दिया जाए, ठीक है? तो यह एक प्रश्नावली विधि की बड़ी ही समस्या है। फिर भी विभिन्न तरह की दोष और विभिन्न तरह की सीमाएँ होते हुए भी जो प्रश्नावली विधि होती है, यह प्रश्नावली विधि बहुत अच्छी होती है, बहुत सरल होती है। इससे जो डेटा कलेक्शन होता है वो बहुत अच्छी तरीके से हो जाता है और जो डेटा एनालिसिस होता है वह भी बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाता है। इसीलिए प्रश्नावली विधि को रिसर्च, सोशल साइंस की जो रिसर्च रिसर्चेस होती हैं उन रिसर्चेस में प्राथमिकता दी जाती है।